बॉर्णिंग एवरिवन कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सब का आपके अपने चैनल स्टेडी बटी में तो इस वीडियो में आपको सेक्शन से स्वाल करने जा रहा हूं तो सेक्शन से का जो फर्स्ट कोस्टन है हो कर रहा है इफ 10 inverse x-3 upon x-4 plus 10 inverse x-3 upon x-4 is equal to pi by 4 then find the value of x तो मैं x की value find करना है तो आइए तो क्या करेंगे सबसे पहले जो हमें question given उसको लिख लेते हैं ठीके दिखने में कैसा लग रहा है 10 inverse x plus 10 inverse y का formula है 10 inverse x plus 10 inverse y क्या होता है 10 inverse x plus y upon 1-xy तो हम इसको open कर लेंगे तो दिखें यहां तो जाएगा 10 inverse x plus 10 inverse y 1-10 1-x into y is equal to pi by 4 जिए अब क्या करें ठीके इसको solve करेंगे ठीके cross multi vision करके इसका LCM लेंगे LCM लेंगे ज़िए कि x-4 x-5 ओपर आ रहा है x-4 x-5 नीचे आए यह दोनों cancel out हो जाएगा तो आपको यह मिल जाएगा ठीक है उसके बाद दिखें अब पाइब फॉर किसकी वैलू होते है 10 inverse 1 की तो यहां से कितना हो जाएगा 2 x square minus 24 upon minus 7 is equal to pi by 4 is equal to 10 inverse 1 ठीक है अब यहां से क्या करते हैं यहां से मारे क्या हो जाएगा 2 x square minus 24 upon minus 7 is equal to 1 ठीक है फिर यहां से इसको solve कर लेंगे cross multi division कर लेंगे 2 x square minus 24 is equal to minus 7 अब यहां से क्या करेंगे x की value यहां से निकाल लेंगे तो x की value आ जाएगा plus minus root 17 by 2 तो आए question number 14 की तरफ चलते हैं तो question number 14 की तरफ चलते हैं तो question number 14 है using property of determinant prove that तो हमको determinant की property का use करेंगे इसको prove करना है ठीक है ऐसा नहीं के expand करेंगे direct हम यहां पर प्रूपर्टी का use करना है तो देखिए सबसे पहले क्या को लिख लिए अब देखिए question को पहले row second row को देखिए ध्यान से देखिए क्या दिख रहा है कि अगर हम इसको r1 को r2 से subtract कर दें तो मैं देखिए यहां पर क्या मिल जागा a square minus 1 यहां से मिला a minus 1 और यहां से 0 ओजिए गा तो it square minus 1 को हम लिख सकते हैं c & a much one और a प्लस 1 तो हां से पहले वाले रोस से हमें a minus one comment मिल जागा अब से महीं करेंगे second वाले रोम में second वाले रोम में क्या करेंगे r2 मैनस र तरी तो जैसे जैसे इसको को मैनिस करेंगे आप यहां से तू यहां से टू यहां से टू माइनस टू मिलेगा तो टू कॉमन लेंगे ति हाँ बचक है माइनस वन यहां क्या बचेगा अल्रेडी से लिए यहां से भी हम एgio 1 common ले सकते हैं तो यहां से a-1 आ जाएगा एक a-1 यहां से आ जाएगा तो a-1 का whole square बाहर आ जाएगा और फिर बज़ेगा कि उसको हम expand कर लेंगे तो देखिए आईए तो देखिए r1 को हमने change किया r1-r2 और r2 change किया r2-r1 आपको अलग अलगी step में करना है हमने एकी step में कर द लिए तर्मेंट मिलेगा ठीक है अब उसके बाद दिखिए उसके बाद करेंगे पहले वाले में से आमने a-1 अ कौम लिए दूसरे माले में से भी दूसरे वाले रोम में से भी हमने a-1 न कौम लिए तुमारा क्या मिल गया a-1 तो अंदर क्या बच जाएगा ये प्लस-1 1-0 ठीक है आप क्या करेंगे इसको यहां कि इसी corresponding हम पहले पहले रोगे corresponding हम इसको open कर लेंगे पहले रोगे corresponding ठीक है तो देखिए यहां से क्या जाएगे इसकोर्ट दूर पहले आप दिखिए माइनस ने प्लस वन यहुं से यहां से करें King यहां से फिए फिर माइनस माइनस वन प्रेद टू इंटू झिरो जिरो मिल गया अबifter यहां क्या है जेगा जीरो इंटूटे 6 झालत 6 पचला मेंद तो यांस क्या मिल ढ़ा हमको अम यह माइनस वन तो यह माइनस वन का स्कॉर पहले से यह माइनस वन पहले से एक और आगया तो क्या होगा है यह माइनस वन का क्यूब हमारा यह प्रूब्ड हो गया 14 का 14 का सेडिन पार्ट है हमको मेट्रिक्स करनी है ठीक है लिए मेट्रिक्स करते हैं कि हमने लिग Behind और हमको A matrix find करनी है तो दीके सेवली क्या करेंगे एक कर लेंगे ABCD में एक मैट्रिक्स आर्बेट मान लेती कि हमारे इसके element ABCD है ठीक है तमने इसको कुछ ऐसे अरेंज कर लिया ठीक है अब से क्या करेंगे इसका मल्किसं कर देंगे मल्लीकिसं करेंगे तो मिलेगा क्या माइनस माइनस सी मिल लागा है से इस Burada को चाहिए ठीक है तो यदि मिल लागा पहला रोय से करेंगे तो क्यिसकेन गोल्न से करेंगे तो फ्र veto के sont खाल साथ करेंगे तो a a into one a ओ गया 0 into ी जीरो ठीक है फिर उसके बाद secarend row second column से करेंगे तो one uh one into b b format 0 IN तो d 00 ठीखें आप third row को करेंगे first column से और कितना जागा ,-3A a plus 4C third row , dont have the second column से करेंगे जो माइनस ₹3 B d ठीक है आपके वह सब्सके मै matrices है तो a वाले वYルिव इसके बराबर होगी एवाले इसके बराबर होगी थीक है तब आपस में क्या होगे एक конц लूझे तो हमने कैए को एकॉल कर देंगे क्या करिंगे तो तो में C is equal to 3 मिल जाएगा और सेम काम इसके साथ करेंगे 2B minus D is equal to minus 8 तो यह B की value में पहले से मालूम चल गए यह minus 2 है तो हमें यहाँ पर B की value रख देंगे तो हमें D is equal to 4 मिल जाएगा तो हमारे जो matrix मिल जाएगा हमारे जो matrix मिलेगा वो मिलेगा 1-2 और 3-4 ठीक है यह हमारा matrix मिल गया तो यह question नमर 15 की तरफ सलते हैं तो देखें कि जो question नमर 15 हो है if x to the power y plus y to the power x is equal to a to the power b then find dy by dx अब देखें जब भी आपको ऐसा question दिखें ऐसा दिखें तो अगर direct हम log लेंगे तो हमारे solve नहीं होगा direct log लेंगे तो log a to the power b का तो formula पता है लेकिन log a plus b का नहीं पता है ठीक है log a into b का पता है अब क्या करेंगे simply तो हमने question को लिख लिया और इसको late कर लेंगे x to the power y को हम u late कर लेंगे और y to the power x को हम v late कर लेंगे तो हमारे equation हो क्या जाएगा तो देखें जैसे हम you use equal to x to the power y, v is equal to y to the power x लेंगे मारे equation first हो जाएगा u plus v is equal to a to the power b ठीक है अब देखें इसको equation first इसको second और इसको थर्ड अमने लेट कर लिया अब इसके बाद देखे क्या होगा तो अब लॉग ले लेंगे तो लॉग लॉग यू इस उकल टो क्या हो जागा लॉग एक्स दिपावर वाई तो य भाहर आ जाएगा और लॉग एक्स हो जाएगा तो डिफ्रेंसेटिंग विट रिस्पेक्ट टो एक्स वी गेट जब एक्स रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसेट करेंगे तो मैं क्या मिलेगा देखें वन वाई यू डी यू डी यू बाई डी एक्स डी एक्स प्लस शॉरी डी डी इक्स इस इकल टू वाई देखें अब यहां y हमारा as it is रहेगा और log x करेंगे तो 1 by x मिलेगा तो y by x plus अब यहां पर second log x as it is रहेगा और y करेंगे तो dy by dx मिलेगा अब क्या करेंगे यू को मुदर transfer कर देंगे तुमारे क्या मिलेगा du by dx is equal to u और हमारे जो whole thing है तीक अब यू के value यहां से put कर लेंगे u is equal to x to the power y है तो हमें du by dx हमें मिलेगा x to the power y y by x plus log x dy by dx ठीक है और सेम काम में आप y के साथ वी के साथ करेंगे तो v को भी with respect to x differentiate करेंगे तो 1 by v du by dx is equal to x x to the power y करेंगे तो 1 by y मिलेगा अगें y करेंगे तो dy by dx मिलेगा ठीक है अब प्लस अब दीक लॉग y क्वाइटी रखेंगे x करेंगे तो dx by dx वन हो जाएगा ठीक अब उसके बात क्या करेंगे यू को इधर transfer कर देंगे तुमारा कुछ v into whole thing यहाँ देगा अब v की value यहाँ से put कर देंगे तो मारा कुछ ऐसा मिल जाएगा फिर इसको बात देगे अब क्या करेंगे equation third हो इसको with respect to x with respect to x हम differentiate करेंगे तो मारे क्या मिल जाएगा dv by dx plus sorry du by dx plus dv by dx is equal to 0 इधर 0 आ जाएगा देगे जब difference करेंगे अब क्या करेंगे equation 4 5 & 6 4 से du by dx रख देंगे 5 से dv by dx रख देंगे ठीक है कहाँ पर 6 में रख देंगे तो मारा equation हो क्या जाएगा है कि हमने हैं से डिव ओडेकस आप रख दी और डिव और डिएकस यहांसे पूट करती आपके करना पसमको डिव रख दी जी रख दे लेंगे तो जो पहलें लेंगे तो दिकित Hier स्ट लिए और सब्य रsty रखे चुछ जो पिछल यह लो फ्लतिंग कई अब बागी क्या करेंगी इन दूनो टम्प को हम रिटाद सई टर्व्ट रॅबव कर देंगे तो निगे टीफ हो गया अब बागी यहांब इसको क्या करंगे इधर है इधर मुल्ट्पिकेशन हाी अ दिविजन में हो जाएगा तो देखिए हमारे यह यहां यहां अंसर है ठीक है आए कोश्ण नंबर 16 की तरफ चलते हैं अब दीकिए कोश्ण नंबर 16 क्या है इस इंटिकरल के वैलू फाइंड करनी है ठीक है तो आए इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए पहले हम क्या करें के क लिख लेंगे अगर हम इसको ध्यान से देखिए अगर हम इसको नियों में चैन्ज कर लें और सायन को टी लेड कर ले तो पर देखे कॉस्ट समकोष ठीटा लिख रहा है तो हम यहां से कॉस्ट टीटा को धीटी मैं आराम से चेंज कर सकते और यह जब एक function हो जाएगा dt का तो हम partial fraction से solve कर लेंगे ठीक है तो आएए क्या करते हैं simply cos square theta के लिख सकते हैं 1 minus sin square theta अब 4 को अंतर multiply करेंगे यहां minus 4 और minus minus plus 4 sin square theta तो 5 और minus 4 मिल जाएगा 1 अब plus 4 sin square theta अब क्या करेंगे अब हम late कर लेंगे late sin theta is equal to t तो cos theta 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 is equal to t तो इसकी जिगापर हम diversity चरिए का लेंगे और जहां जा को sign है और दिखूञे इससमरा कुछ ऐसा बन जाएगा बे किस का सबन जाएगा गाम्रा खुलया जाएगा क्या आज F d t upon 4 plus d square 1 plus 4 t square तो निखिय देक हमारा function t का है तो इसलिए अगर लिनियर होता तो अ बाइच सम्झिं ब्लस अब घर लिनियर लीनियर निक वाइट इस लिए लिए हम एक्स ब्लस ब्लस दी यहां सिर्म को और इसको और इसको ती एक लिए को अब यह हमको हमारे एम है के ऐबी सीडी की वैल्वाइन करना थाइए लूए पवप Archive 검찰 असन से लिए ऐसे सोल्व कर लें गे अब यहांन क्रोस माठीन करेंbound करेंगे से त 경 डिनॉमितर में दूनों से मिलेगा और नुमेंटर में मिलेगा तो घुर किन्समे चैने लटाइब नूमिनेटर में कुछ जब इसो साल्व कर लेंगे तो महारा कुछ हैसे मिल जगा 4A प्लस C T T Q प्लस 4B प्लस D T Q प्लस A प्लस 4C T प्लस B प्लस 4D अब कंपेर करा लेंगे जब कंपेर करांगे तो कि हम ना तो t t cube का कोई coefficient है ना तो t square का ना ती खाली constant है ठीक है जब constant है तो हमारे क्या हो जाए गाए ते जब constant है तिहां 4 a plus c is equal to 0 हो जाएगा अफ second 4 b plus d is equal to zero हो जाएगा और फिर a plus 4 c is equal to 0 और B plus 4D is equal to 1 क्योंकि constant यहां एक है 1 ठीक है अब देखें इसके बात क्या करेंगे first और second को solve करेंगे जब first और second को solve करेंगे तो A is equal to 0 और C is equal to 0 मिलेगा और second और third second और fourth को solve करेंगे तो B is equal to minus 1 by 15 और D is equal to 4 by 15 मिलेगा ठीक है अब क्या करेंगे A sorry B और C सबकी value ठाके हम a star equation star में put कर लेंगे तो equation star become जैसे put करेंगे तो यह हो जाएका 1 upon minus 1 by 15 constant है इसको हमने बाहर निकाल लिया integration dt upon 4 plus t square plus 4 by 15 dt upon 1 plus 4t square देखें यहां से क्या इसको हम 4 पुलिख सेकते 2 to the power 2 plus t square तो मैं रहे हो जाएका a square plus x square यहां one upon a square plus x square होता है one by a 10 inverse x by a यहां से 10 inverse आफ फार्मूला मिल जाएगा इसमें क्या करेंगे अगर हम four common ले इसमें four common ले तो क्या हो जाए one by four नीचे यहां पाहर आजएगा one by four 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 से cancel out हो जाएगा अब फिर यहां क्या हो जाएगा one by four one by four को लिख सकते one by two square यहां प्लस t square ही तो यह भी 10 inverse का formula बन रहा है ठीक है तो देखें जब इसके साथ करेंगे तो यहां पर जो है वह हमारा one by two one by two a two हमारा numerator numerator के पास चल आ जाएगा ठीक है एट्व हमारा यहां अब दिखिए उसके बात क्या हो जाएगा अब सिंप्लिएम में क्या कर लेना है 15 इंटू ठाटीन हो जाएगा 15 इंटू 30 टैनी निवर्स अब दिखिए टी इंटी अमने क्या सुरूम ने क्या I starting में क्या लट किया था था अब T की वल्याइप पूट करदेता हैं तो साइन थीटा अपॉंट्टू फिप्टीन टैन इनीवर्स तो सान थीटा पलस सी अब क्या करें एक पॉस्ट्व पहले लिख लेते हैं नीगेटिव आलेको बाद में देखे मारे यह अनसर हा किया है लिट कर लेते हैं ठीक है जब रिट करते हैं महारा असानिया solve दा है i is equal to these x ten x upon say x plus ten x dx ठीक है अब दीक्शे अकर इसमें property third लगा दे तो property third लगाने से बहुत आसानि से अमरा इसका answer आसकता है property third है क्या a to b f dx is equal to a to b यहाँ A to B F A plus B मतलब अपर लिमिट प्लस लुवर लिमिट माइनस X ठीक है तो हमने वही काम यहाँ पर किया है जब यहाँ करेंगे तो क्या होगा देखे जब यहाँ करेंगे तो 0 to pi यहाँ पर देखे pi plus 0 pi यहाँ पाई माइनस X 10 pi minus X upon 6 pi minus X plus 10 10 pi minus X यहाँ कौर्डिनेट में चला जाएगा यहाँ यहाँ होता है ठीक है बतलब यह आगया second coordinate में पाई यहाँ है अब minus X कुछ भी करेंगे तो second coordinate में रजएगा second coordinate में 10 6 यहाँ निगेटी होता है यहाँ यहाँ जाएगा minus ठीक है जब इसको function no change pi pi पर function change नहीं होता है तो क्या होगा देखिया आज वजएगा minus pi minus X 10 X upon नीचे भी क्या हैगा यह भी minus check भी क्या होगा minus होगा तो minus check X और minus 10 X जब minus common लेंगे तो उपर और नीचे दोनों cancel out होके check X plus 10 X अब क्या करेंगे एक first and second को add कर देंगे adding first and second जब first and second को add करेंगे तो we get हम पाएंगे कि इधर आई है दोनों साट क्या है आई आई है तो कितना होगा 2i is equal to 0 to pi pi 10 X upon check X plus 10 X अब देखिगा अगर separate कर लेंगे separate हो नहीं सकता ठीक है और वैसे हम solve लहीं कर सकते इसको तो क्या करेंगे हम अब देखिए क्या करेंगे sick X minus 10 X नुमिनेटर दिनॉमिनेटर में multiply कर देंगे ठीक है तो नुमिनेटर दिनॉमिनेटर multiply करेंगे तो देखिए यहाँ पर sick X plus 10 X और sick X minus 10 X तो यहाँ हो क्या जाएगा A plus B A minus B थो जाएगा A square minus B square और मैं पता है कि sick X minus 10 X is equal to 1 होता है ठीक है is equal to 1 होता है तो देखिए next step में क्या हो जाएगा अब देखिए 2 को इधा टांसफर कर देंगे तो पाई बाई 2 हो जाएगा लिमिट होई जाएगा 0 to pi 10 X अब अंदर मुल्टिवाइगा sick X minus 10 X और इसकी value कितनी हो जाएगी इसकी value 1 हो जाएगी तो next step क्या हो जाएगा I is equal to pi by 2 0 to pi sick X 10 X dx हमने क्या कि इसको अलग लिख लिए और minus इस वाले 10 X into 10 X क्या हो जाएगा sick X minus 1 ठीक है sick X minus 1 तो इसको हम open कर लेंगे और sick X का हमें integration पता है ठीक है तो क्या हो जाएगा देखिए यहां कुछ हमारा equation कुछ हिसा बन जाएगा अब sick X into 10 X का integration क्या होता है sick X यहां sick X हो जाएगा अब देखिए इसको जब open करेंगा 10 square X को हमें तोड़ लिया sick square X minus 1 ठीक है तो sick square X का होता है sick square X का integration 10 X होता है और 1 का जब करेंगे तो X आएगा अब देखिए जब इसे solve करेंगे तो sick pi sick pi कितना हो जाएगा minus 1 अब minus lower limit lower limit कितना है 0 जब 0 इसमें put करेंगे कितना होगा minus 1 जब 0 के value भी रखेंगे तो 0 आएगा यहां से x value रखेंगे तो पाई तो यहां पाई मिलेगा और 10 0 जब 0 रखेंगे तो 0 मिलेगा तो finally हमें क्या answer मिलेगा यहां से मिलेगा minus 2 और यहां से मिल ला है plus pi ठीक है तो हमारा pi by 2 पहले जब पाई minus 2 यह हमारा answer हो गया तो आपको यह वीडियो कैसा लगा comment box में जुरू बताएगा अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके के वीडियो आपको मिलता रहे तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक्यू